कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि मालम होता है आप लोग टीतर का शिकार करने आए हरे यारो जो मुझे आज तक इन जेबों कुछ नहीं मिला तो तुम्हें कहां से मिलेगा लगाते हो शर्त आठाने की कि मेरे इस बैग में दो पजामें तीन रुपे की चिल्ला और दाड़ी के बुरुष के अलाबा कुछ नहीं पार्फदम मेरा नाम है शंकर दिया पंजाब मेट्रिक पास प्रम भगवा है कि यह को पुलिस का अधिम वाल में होता है ताकि तुम समझ लू कि कहां जा रहे हो मैं तो दुनिया की सेर पर जा रहा हूं एरां दो वर्ल्ट इन फॉर्ट्वेंटी डें पहले कहां जा रहे हो पहले नाक किसी पर नाक पूर जा रहा था ग अलती से कानपूर के रास्ते पे आई पहला है इधर से अधर से क्योंन जड़ी पहुंद आऊ गला है अच्छा एचल की यह समालिए अधाना कानपूर में सबसिद्द्दर कानपूर में हुलता है कि यहां पकड़ लाप सिंग कौन है अजी यह क्या बताएगा नैं बताता हूं आपको कि मैं कौन हूं ना एक बड़े बाप का छोटा बेटा हूं मेरे बाप का नाम तो आपने जरूर सुना होगा सेख मफराद आप मूल जी जिनका मूलियों का व्यपार है मैं उनका बर्वा कुत रहूं ग्यारा भाईयों का देहान हो चुका है और मेरा देहान होने वाला है तो पिली कूठी वाले मूल्जी का लड़का है और में तो क्या मैं आपको नीदी कूठी वाले मूल्जी ने बेटा लगता हूँ कि यह दो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी निखी है कि आप लोगों का कोड़ी पाहा है अगर उसे तेरी जान प्यारी है तो दस दिंग के अंदर अंदर 50,000 पर हादर कर दे इसका जवाब अभी सुनीजिए उनका एक तार आएगा कि उन्हें मेरी जान विल्कुल प्यारी मेरा बाब है जिसे अपने पेटे की जान कारी निए वो मेरा बाब है मिस्टर नहीं छोटे ठाकरता हो नहीं सर्जी इस विचारे को क्या बता यहां किसे क्या कि तुम इससे जिखे लिख वाओं सुनीए आप कहते हैं तो मैं लिख देता हूं लेकिन जवाब भी आएगा ज क्या सदा चाहिए ना मैं लाक रुपे के लिखता हूं अगर आगए पचास आप ले लेना पचास में ले लूगा ठीक है बचे ले लेका होते हैं भोजब भोजब मुझे बड़ी भूट लेगी तेरे बाप का जवाब आने के बाद भूज़न मिलेगा मैं सर्जी जब तक कि बाप का जवाब नहीं आता है कि हमारा महमान ऐसे किसी तरह की तक्रीफ नहीं हुए अरे वाँ वाँ आप तो बड़े नेक इंसान हैं आप तो डाटू लगते ही इन लोखनों के साथ कैसे हम गयाते हैं अगर ख़ब बज़ने के रांग लोड के मेले में भागमाद के मेर बेंस आप धच्टातर बांबर शक्रीफ झार के नंते हैं फज़ने के अगड़